अस्सलामुअलैकुम, welcome to Nishi's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ समोसे और स्प्रिंग रोल की पट्टी, जो Ramzan में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। तो आइए देख लें, इसे बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। दो कप मैदा, आधी छोटी चम्मच नमक, दो बड़े चम्मच ऑयल और 150 ml के करीब पानी। और लेयर लगाने के लिए हमें चाहिए होगा 50 ml के करीब ऑयल और दो टेबलस्पून के करीब मैदा। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Nishi's kitchen को और साथ ही बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिले।
पट्टी के लिए हम डो तैयार करेंगे। मैदा में ऐड कर ले नमक और साथ ही ऐड कर ले ऑयल। नमक और ऑयल को मैदे के साथ बहुत अच्छी तरह मिक्स कर ले। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हमें एक सख्त डो तैयार करना है। ध्यान रहे, नॉर्मल रोटी के लिए हम जो आटा गूंथते हैं वो थोड़ी सॉफ्ट होती है, उससे थोड़ा सख्त होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैदे को मैंने बहुत अच्छी तरह से गूंद लिया है। अब इसे 15 मिनट के लिए कवर करके रख दें। 15 मिनट हो चुके हैं, तो चलिए इसे फिर से एक बार गूंद लें। अब ये बिल्कुल रेडी है। अब हम इसके छोटे-छोटे पेड़े तैयार करेंगे। कुछ इस तरह से आप पेड़े तैयार कर लें, इस साइज़ के। इसी तरह से हम बाकी के पेड़े तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने आठ पेड़े तैयार किए हैं। अब हम इसे बेलना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक पेड़ा लिया है। अब इसे साइड से कुछ इस तरह से प्रेस कर लें।
थोड़ा सा खुश्क मैदा लगाकर इसे बेल लेना है हमें। अब इसे छः सात इंच की गुलाई में बेल ले। पलट दे इसे। ये हमने बेल कर तैयार कर लिया। इसी तरीके से हमें सारे पेड़े बेल कर तैयार करनी है। ये हो चुकी है। अब इस बेली हुई रोटी के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे चारों तरफ फैला दे। अब इसके ऊपर स्प्रिंकल कर ले थोड़ा सा खुश्क मैदा, इसे भी फैला दे। अब इसके ऊपर दूसरी रोटी रखेंगे। ऑयल लगा ले, थोड़ा सा खुश्क आटा फैला दे इसे। अब इसके ऊपर तीसरी रोटी रख दे, ऑयल लगा ले और ये खुश्क मैदा। और ये चौथी रोटी, ऑयल लगा ले और ये खुश्क मैदा। और ये पांचवी रोटी। ध्यान रहे इस पर हमें ऑयल नहीं लगाना है क्योंकि अब हमें इसे बेलना है। अब इसे 10 से 11 इंच की गोलाई में बेल ले। पलट दे इसे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमने बड़ा सा बेल कर तैयार कर लिया है। तवे को हल्का सा गरम कर ले। यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम रखें और इस गरम तवे पे इसे डाल दें। तवे को बहुत ज़्यादा गरम ना करें, नहीं तो ये रोटी की तरह पक जाएगी। ये हल्की सी सिक गई है तो बस अब इसे पलट दें। दूसरी तरफ भी हम इसे 30-40 सेकंड के लिए सिकने देंगे। अब ये हो चुकी है तो बस अब इसे निकाल लें। अब इस शीट्स को एक दूसरे से अलग कर लेंगे।
यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बनकर तैयार हो गई। बची हुई रोटियों से भी हम इसी तरह से शीट्स बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब हम समोसा पट्टी की कटिंग कर लें। मैंने यहाँ पे तीन शीट्स लिए हैं। इसे एक साइड से कुछ इस तरह से कट करें। अब ये दूसरी साइड से भी इसे इसी तरह से कट कर ले। और ये साइड से छोटी पट्टियाँ निकल रही हैं। इसे हम वेस्ट नहीं करेंगे। इसे हम छोटे टुकड़ों में काट कर फ्राई कर लेंगे। इसे कुछ इस तरह से घुमा लिया है मैंने। अब बची हुई साइड्स भी इसी तरह से कट कर ले। गोलाई हमें काट कर निकाल लेनी है। अब हम इसे सेंटर से काटेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, समोसे के लिए पट्टियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। आप इन शीट्स से वेजिटेबल samosa, मीठा samosa या फिर कीमा samosa बना सकते हैं। अब हम स्मॉल समोसे के लिए पट्टी की कटिंग करेंगे। मैंने यहाँ पे लिया है दो शीट्स। सबसे पहले हम सेंटर से काटेंगे, फिर साइड से कुछ इस तरह से। इससे आप स्मॉल samosa बना सकते हैं। स्मॉल समोसों के लिए शीट्स तैयार है।
मेरी नेक्स्ट वीडियो samosa की होगी तो आप वहाँ से देख सकते हैं।
अब हम स्प्रिंग रोल के लिए शीट्स तैयार करेंगे। स्प्रिंग रोल की पट्टी के लिए मैंने यहाँ पे तीन शीट्स लिए हैं। सबसे पहले इसे एक साइड से काटें, फिर इसी तरह दूसरी साइड से, और ये बाकी के साइड्स इसे भी इसी तरह से काट लें। इसे हम छोटे टुकड़ों में काट कर फ्राई कर लेंगे। ये हमारा Spring Roll Sheets बनकर तैयार है। आप इस शीट से वेजिटेबल स्प्रिंग रोल रोल बना सकते हैं। आप इन पट्टियों को पॉलीथीन में रखकर फ्रिज में रख लें और इसे तीन चार दिन तक यूज़ कर सकते हैं, या फिर इसे फ्रीज़र में रखकर तीन महीने तक आराम से यूज़ कर सकते हैं। जब भी आप samosa या स्प्रिंग रोल बनाना चाहें, आप फ्रीज़र से निकाल कर इसे नॉर्मल टेम्परेचर में आने के बाद फ्राई कर लें। इस तरह से पैकेट में भरकर ज़िप लॉक कर लें।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।